Hello friends, Rankers Adda YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे CISF head constable के written exam के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन। तो फ्रेंड्स, ये हिंदी के प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन सेकंड है और फर्स्ट हो चुका है फ्रेंड्स। अभी तक आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ही प्रेस कर लीजिए ताकि इससे रिलेटेड और भी मैं वीडियो लाऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, आपके लिए हेल्पफुल होता है तो, और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को इस वीडियो से लाभ मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये हिंदी के किरण पब्लिकेशन का सेट नंबर टू है, ठीक है। इसमें देखिए हिंदी छिहत्तर से लेकर सौ तक, ठीक है। तो इसमें फ्रेंड्स हिंदी हम देखेंगे और देखिए छिहत्तर नंबर question दिया गया है, रिक्त स्थान भरें। और इसमें देख लीजिए question है, समझदार को डैश ही काफ़ी होता है। यहाँ पर आपको फिल करना है और चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, इसमें से आपको देखना है कौन इसमें सुटेबल यहाँ पर फिल हो पाएगा। देखिए समझदार को क्या ही काफ़ी होता है। देखिए यहाँ पर इशारा इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है। ये डेली दिनचर्या में जो हम लोग यूज करते हैं वही सब question ज़्यादातर अब हिंदी लैंग्वेज से उठाया जा रहा है। आप एस एस सी जी डी का exam दिए होंगे तो पता होगा फ्रेंड्स कि लगभग आपके syllabus से हटकर बस ऐसा ही question पूछा गया था जो डेली आपके दिनचर्या में यूज होता है, ठीक है। उसी टाइप का question पूछा गया था जो आप डेली यूज करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सब चीज़ें ध्यान दीजिएगा तो हो जाएगा। समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी होती है, डेली यूज करते हैं फ्रेंड्स हम। और यहाँ पर देख लीजिए question था, समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है, ठीक है। तो ऐसे कर लीजिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर सतहत्तर है फ्रेंड्स, बेटे की सफलता का समाचार सुनकर पिता का हृदय, और ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर फिल करना है, हो उठा, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए फ्रेंड्स। और यहाँ पर जो सुटेबल बैठेगा प्रफुल्लित, बहुत ही ज़्यादा खुशी जाहिर करने का बात बोल रहा है, इसलिए यहाँ पर प्रफुल्लित हो जाएगा फ्रेंड्स। बेटे की सफलता का समाचार सुनकर पिता का हृदय प्रफुल्लित हो उठा, मतलब कि बहुत ज़्यादा खुशी जाहिर करने का बात किया जा रहा है, इसलिए प्रफुल्लित यूज किया गया, ठीक। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर अठहत्तर है फ्रेंड्स, मौसम विभाग ने तूफान आने की डैश दी है, ठीक है। आपको इन चारों ऑप्शन को देखना है और यहाँ पर फिल कर देना है जो उचित यहाँ पर होगा। मौसम विभाग ने तूफान आने की चेतावनी दी है, ठीक है फ्रेंड्स। मौसम विभाग यदि देना चाहे तो चेतावनी ही दे सकता है, भविष्यवाणी तो भविष्य के लिए हो जाएगा, लेकिन फिलहाल चेतावनी दी है कि तूफान आ सकता है, ठीक है। तो मौसम विभाग ने तूफान आने की चेतावनी दी है। ये question कंप्लीट हुआ फ्रेंड्स, इसको कर लीजिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर उनासी है, प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की क्या देखने को मिलती है। यहाँ पर फिल करना है फ्रेंड्स आपको, फिल इन द ब्लैंक से चल रहा है अभी छिहत्तर से लेकर अस्सी तक। प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की डैश देखने को मिलती है। चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री, झांकी। प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की झांकी देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं।
अस्सी नंबर question है फ्रेंड्स, सीमा पर सैनिकों का जीवन बहुत डैश होता है, ठीक है। सीमा पर सैनिकों का जीवन बहुत ही डैश होता है। यहाँ पर आपको फिल करना है फ्रेंड्स, और इसमें से आप ऑप्शन अगर चूज कीजिएगा तो अपने आप ऑप्शन छंट जाएगा और आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। चार ऑप्शन दिएगा फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर चार, कठोर। सीमा पर सैनिकों का जीवन बहुत ही कठोर होता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर इक्यासी है फ्रेंड्स, लाल पीला होना का अर्थ है, ठीक है, मुहावरा है, लाल पीला होना का अर्थ है। चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बहुत क्रोधित होना। लाल पीला पीला होना यानी कि बहुत ही क्रोधित होना, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर बयासी है फ्रेंड्स, चार दिन की चांदनी का मतलब, चार दिन की चांदनी का मतलब यानी कि चार दिन की चांदनी जो है उसका मुहावरा अर्थ क्या होगा, ठीक है। चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्षणिक मुख, मतलब कि चार दिन की चांदनी मतलब कि बहुत ही कम समय के लिए दिखाई देना, उस प्रकार का क्षणिक सुख, ठीक है। क्षणिक सुख मतलब कि मतलब बहुत छोटा सुख, ठीक है, बहुत छोटा सुख मतलब कि क्षणिक सुख, चार दिन की चांदनी का सही अर्थ क्षणिक सुख हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर तिरासी है, बाघ का स्त्रीलिंग, बाघ का स्त्रीलिंग क्या होगा? आपको चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बाघिन हो जाएगा। बाघ का स्त्रीलिंग बाघिन हो जाएगा, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर चौरासी है, जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं, जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं उसको क्या कहा जाता है एक शब्द में? चार ऑप्शन है फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, कंदरा हो जाएगा। जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं उसे कंदरा कहा कंदरा कहा जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। question नंबर पचासी है फ्रेंड्स, पूजा का विशेषण इन चारों में से क्या है? पूजा का विशेषण आपको चेक करना है। ऑप्शन दिए गए चार फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, पूज्य। पूजा का विशेषण पूज्य हो जाएगा, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स छियासी से लेकर नवासी तक, ठीक है। इसमें देखिए क्या बोल रहा है, इन प्रश्नों में एक वाक्य को तीन भागों में विभक्त किया गया है, ठीक है, जिसमें से एक भाग में त्रुटि हो सकती है, यदि है तो उस भाग का चयन करें, अन्यथा चार का चयन करें, ठीक है। एक ही वाक्य का फ्रेंड्स तीन भागों में बांटा गया है और इसमें से किसी एक भाग में गलत है और उसमें यदि गलत है तो उसको टिक कीजिए, अदरवाइज चार का चयन कीजिए, ठीक है। इसमें देखते हैं कौन सा गलत है और उसके हिसाब से काम करते हैं। देखिए छियासी नंबर question है, घोड़ा गाड़ी और सेकंड सड़क पर थ्री नंबर दौड़ रही थी और चार नंबर है कोई त्रुटि नहीं। इसमें से फ्रेंड्स सेकंड नंबर देखिएगा तो देखिएगा तो आपको इसमें गलत दिख जाएगा, घोड़ा गाड़ी सड़क ऊपर, क्या यहाँ पर ऊपर उचित है? नहीं, सड़क पर, ठीक है, घोड़ा गाड़ी सड़क पर दौड़ रही थी, ठीक है, यहाँ पर ऊपर दे दिया है फ्रेंड्स, जो कि गलत है, यहाँ पर ऊपर नहीं होना चाहिए, इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सेकंड, घोड़ा गाड़ी सड़क पर दौड़ रही थी, न कि सड़क ऊपर दौड़ रही थी, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा friends option number second. Next question देखते हैं, सतासी नंबर question है फ्रेंड्स, एक नंबर देख लीजिए, किसी भी काम में सेकंड नंबर समय की पाबंद, समय का पाबंदी, थ्री नंबर है अनिवार्य है, और चार नंबर है कोई त्रुटि नहीं। इसको जब ध्यान से पढ़िएगा फ्रेंड्स तो आपको गलत दिख जाएगा। इसमें किसी भी काम में समय का पाबंदी नहीं होना चाहिए, समय की पाबंदी, क्योंकि पाबंदी एक स्त्रीलिंग वर्ड है फ्रेंड्स, पाबंदी जो है एक स्त्रीलिंग वर्ड है, इसलिए इसके साथ समय की पाबंदी, यहाँ पर समय की पाबंदी होना चाहिए। किसी भी काम में समय की पाबंदी अनिवार्य है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड, क्योंकि यहाँ पर गलत था, का था और की होना चाहिए, ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का right answer option number second बना। नेक्स्ट question देखते हैं, अठासी नंबर question है फ्रेंड्स, उस स्थान में एक बहुत बड़ी झील है, उस स्थान में एक बहुत बड़ी झील है, और चार नंबर है कोई त्रुटि नहीं। तो इसको फ्रेंड्स जब ध्यान से पढ़िएगा तो इसमें गलत दिखेगा, उस स्थान में एक बहुत बड़ी झील है, ये नहीं होना चाहिए, कुछ गलत यहाँ पर देख लीजिए एक नंबर में, उस स्थान पर होना चाहिए, यही सही होगा कि उस स्थान पर एक बहुत बड़ी झील है, है ना, यहाँ पर में नहीं होगा, उस स्थान पर एक बहुत बड़ी झील है, ठीक है, यही सही वर्ड होगा, मतलब कि सही वाक्य होगा, और ये में गलत है, इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक बनेगा, उस स्थान में नहीं होना चाहिए, उस स्थान पर एक बहुत बड़ी झील है, और यही एक सही वाक्य है, इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट question देखिए, question नंबर नवासी है फ्रेंड्स, समय पर सोना और जागना स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है, ज़रूर है, ठीक है, समय पर सोना और जागना स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूर है, ठीक है। और चार नंबर है कोई त्रुटि नहीं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको तो गलत दिख ही गया होगा, ऑप्शन नंबर थ्री देख लीजिए, बहुत ज़रूर है। यहाँ पर अगर ऐसे भी सही एक वाक्य पढ़िएगा तो डायरेक्ट आपको मुंह से निकलेगा बहुत ज़रूरी है, न कि बहुत ज़रूर है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं इस प्रश्न का right answer option number three आ रहा है, नवासी का ऑप्शन नंबर थ्री, समय पर सोना और जागना स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रश्न का right answer option number three हो जाएगा, ठीक है। और इस टाइप का आप question पूछा जा रहा है फ्रेंड्स आपके हिंदी के syllabus से किसी भी exam में, जिस exam में आपका हिंदी syllabus में है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना है फ्रेंड, छोटा छोटा चीज़ और इसी सबसे question आपको पूछ ले रहा है, ठीक है। नेक्स्ट question देखिए, नब्बे से बानवे तक क्या बोल रहा है, विलोम शब्द चुने। आपको विलोम शब्द चुन कर चुनना है इसमें। नब्बे नंबर देख लीजिए, गोपनीय, ठीक है, गोपनीय का विलोम शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन दिएगा फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक पारदर्शी हो जाएगा, ठीक है। गोपनीय मतलब कि छुपा हुआ न दिखे, ठीक है, विलोम शब्द गोपनीय का, तो पारदर्शी मतलब कि एकदम ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी मतलब कि दिखे, ठीक है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट question देखिए, question नंबर इक्यानवे, शिथिल, ठीक है, शिथिल का विलोम शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री चंचल, ठीक है। शिथिल मतलब कि इनएक्टिव मतलब कि निष्क्रिय, ठीक है। और इस प्रश्न का राइट आंसर जो बनेगा चंचल यानी कि विलोम शब्द चंचल यानी कि एक्टिव, ठीक है, सक्रिय, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर बानवे है फ्रेंड्स, एक रस, एक रस का विलोम शब्द आपको चुनना है और चार ऑप्शन दिएगा फ्रेंड्स इसके लिए, और इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड विविध, ठीक है। एक रस मतलब कि एक ही हुआ और विविध मतलब कि बहुत सारा, ठीक है। इस प्रश्न का right answer option number second हो जाएगा। नेक्स्ट question देखते हैं। अब देखिए तिरानवे से पंचानवे तक क्या बोला है, पर्यायवाची शब्द चुने, पर्यायवाची शब्द चुनना है आपको। तिरानवे नंबर देख लीजिए, पादप, ठीक है, पादप यानी कि पेड़ कह लीजिए, ठीक है, प्लांट। चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड पौधा, पादप यानी कि पेड़ पौधा, वह इसीलिए पौधा हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट question, question नंबर चौरानवे है फ्रेंड्स, गिरी, ठीक है, गिरी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री पर्वत हो जाएगा। गिरी का पर्यायवाची शब्द पर्वत होता है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर पंचानवे है फ्रेंड्स, शिखा, शिखा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार पहाड़ हो जाएगा। शिखा का पर्यायवाची शब्द पहाड़ हो जाएगा, ठीक है। और आपको फ्रेंड्स पर्यायवाची शब्द रटना नहीं पड़ेगा, जो भी इंपॉर्टेंट है वो सेट में आपको मिल जाएगा, उससे आपको याद हो जाएगा और यही सब रिपीट किया जाता है, ठीक। तो आपको टेंशन नहीं लेना है पर्यायवाची शब्द के लिए। तो ये question कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट question देखिए, question नंबर छियानवे से अंठानवे है फ्रेंड्स, सही संधि का चयन करें। आपको संधि विच्छेद दिया गया है, इसमें से सही चयन करना है। तो देखिए छियानवे नंबर question है परंतु, परंतु का संधि विच्छेद इस चार ऑप्शन में से कौन सही होगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो कि इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री परम प्लस तू, परम प्लस तू परंतु का संधि विच्छेद है जो कि सही है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर संतानवे है फ्रेंड्स, स्वागत। स्वागत का संधि विच्छेद किया गया है चार ऑप्शन में और आपको चुनना है कि कौन इसमें से सही है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, सु प्लस आगत। स्वागत का सही संधि विच्छेद सु प्लस आगत है, जो कि सेकंड नंबर है और इस प्रश्न का राइट आंसर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question, question नंबर अंठानवे है फ्रेंड्स, सरोवर। सरोवर दिया गया है आपको, संधि विच्छेद चार का किया गया है और इसमें से आपको चुनना है कि कौन सही है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, सर प्लस वर, ठीक है, सर प्लस वर आपका सरोवर का सही संधि विच्छेद है, ठीक, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट question यहाँ पर देख लीजिए निन्यानवे से सौ, यानी कि निन्यानवे और सौ विलोम शब्द चुनना है, ठीक है। देखिए निन्यानवे नंबर question है, ऊपरी लिखित, ऊपरी लिखित का विलोम शब्द क्या है, ठीक है। आपको चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, अधोलिखित। ऊपरी लिखित का विलोम शब्द अधोलिखित हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर। नेक्स्ट question देखते हैं, question नंबर सेकंड है फ्रेंड्स, गरल का विलोम शब्द चुनना है। गरल का विलोम शब्द, चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स और इसमें जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड अमृत हो जाएगा। गरल का विलोम शब्द अमृत हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे 25 question प्रैक्टिस सेट टू का। तो इतना चीज़ आप ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके हिंदी के syllabus में जिस exam में दिया गया है सबके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।